इस वीडियो में वर्ग टेंथ के बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को हल करना सीखेंगे। क्वेश्चन को पढ़ते हैं। एक संख्या दो अंकों से बनी है, दहाई का अंक इकाई के अंक से छः अधिक है और संख्या स्वयं अंकों के योगफल की दस गुनी है, तो संख्या ज्ञात करें। प्रश्न में एक संख्या दो अंकों से बनी है, दहाई का अंक इकाई के अंक से छः अधिक है और संख्या स्वयं अंकों के योगफल की दस गुनी है। तो प्रश्नों को हल करते हैं। मान लिया कि संख्या का इकाई अंक x है। प्रश्न से संख्या का दहाई अंक इक्वल टू इकाई अंक प्लस सिक्स, छः अधिक है तो इकाई अंक दिया है x और प्लस सिक्स हो गया। इसीलिए संख्या equal to ten x plus six plus x, ये हो गया संख्या ten x plus six bracket one plus x. इसको ए टेन के साथ गुना कर देते हैं तो टेन एक्स प्लस और हो गया साठ प्लस एक्स, तो ये हो गया एलेवन एक्स प्लस सिक्सटी। फिर प्रश्न से संख्या इक्वल टू दस गुना अंकों का योगफल दस गुना x plus x plus six, ये हो गया। इसको गुना करेंगे और इसको जोड़ेंगे तो ये टेन और टू एक्स प्लस सिक्स होगा। इसको गुना करते हैं तो ये हो जाता है बीस एक्स प्लस साठ। इसलिए बीस एक्स प्लस साठ इक्वल टू संख्या निकला है ग्यारह एक्स प्लस साठ। इसको हल करते हैं बीस एक्स माइनस ग्यारह एक्स इक्वल टू साठ माइनस साठ, यानी एक्स बराबर जीरो बाई नाइन। ये जीरो निकला एक्स का मान। अतः संख्या का इकाई अंक बराबर जीरो तथा दहाई अंक बराबर x plus six, zero plus six equal to six. अवशिष्ट संख्या अतः संख्या इक्वल टू दस इंटू सिक्स प्लस जीरो, तो गुना करेंगे तो सिक्सटी हो गया। ये अवशिष्ट संख्या निकला आंसर। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन, एक संख्या दो अंकों से बनी है, दहाई का अंक इकाई के अंक से दुगुना है। अंकों का परिवर्तन करने से बनी संख्या दी हुई संख्या से सत्ताईस कम है, संख्या ज्ञात करें। एक संख्या दो अंकों से बनी है, दहाई का अंक इकाई के अंक से दुगुना है। अंकों का परिवर्तन करने से बनी संख्या दी हुई संख्या से सत्ताईस कम है। प्रश्नों को हल करते हैं। मान लिया कि इकाई का अंक x है, तो प्रश्नों से दहाई का अंक इक्वल टू टू गुना इकाई का अंक। ये हो गया टू एक्स। इसीलिए संख्या equal to ten into two x plus x हो गया बीस एक्स प्लस एक्स। इसको जोड़ देंगे तो ये हो गया इक्कीस एक्स। चूँकि अंकों का परिवर्तन करने से बनी संख्या दस गुना एक्स प्लस टू एक्स, दस को एक्स से गुना करेंगे तो दस एक्स और टू एक्स हो गया बारह एक्स।
फिर प्रश्नों से बारह एक्स इक्वल टू इक्कीस एक्स, पहले इक्कीस निकला, उसके बाद अंकों का परिवर्तन किए तो बारह निकला। अब ये हो गया, प्रश्नों में दिया है दी हुई संख्या से सत्ताईस कम है, तो पहले बारह एक्स, ये बाद में बारह एक्स निकला और पहले इक्कीस, तो इसमें बारह एक्स इक्वल टू इक्कीस एक्स माइनस सत्ताईस, ये सत्ताईस कम है, ये हो गया इक्कीस एक्स माइनस बारह एक्स इक्वल टू सत्ताईस, इसमें घटाएंगे तो ये हो गया नाइन एक्स इक्वल टू सत्ताईस, इसीलिए एक्स बराबर सत्ताईस बाई नाइन थ्री। अतः संख्या इक्वल टू इक्कीस एक्स, एक्स का मान थ्री निकला है, इक्कीस इंटू थ्री, ये हो गया सिक्सटी थ्री संख्या, ये इसका आंसर। नेक्स्ट पढ़ते हैं, एक कक्षा के कमरे में कुछ बेंच है, यदि प्रत्येक बेंच पर चार विद्यार्थी बैठे तो तीन बेंच खाली रह जाते हैं, और यदि प्रत्येक बेंच पर तीन विद्यार्थी बैठे तो तीन विद्यार्थी खड़े रह जाते हैं। बताइए कि कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी हैं। प्रश्नों में विद्यार्थियों की संख्या निकालना है। प्रश्नों को हल करते हैं। माना कि कक्षा में विद्यार्थियों की कुल संख्या एक्स है। पहली स्थिति में कक्षा में कुल bench x by four plus three. पहली स्थिति में यदि प्रत्येक बेंच पर चार विद्यार्थी बैठे तो तीन बेंच खाली रह जाती है, ये पहली स्थिति। दूसरी स्थिति, स्थिति में कक्षा में कुल bench x by three minus one. ये दूसरी स्थिति में यदि प्रत्येक बेंच पर तीन विद्यार्थी बैठे तो तीन विद्यार्थी खड़े रह जाते हैं, इसलिए x by four plus three equal to x by three minus one. अब इसको हल करते हैं, थ्री और ये माइनस है इधर लाए तो प्लस हो गया, और ये एक्स बाई थ्री और ये प्लस है तो इधर आया तो माइनस हो गया एक्स बाई फोर। अब ये हो गया फोर इक्वल टू, इसका लॉस करेंगे तो four x minus three x by बारह। अब ये four equal to x by बारह, ये कुछ नहीं वन, इसको गुना करेंगे, इसको इससे और इसको इसके, ये हो गया चार को बारह से गुना करेंगे तो अड़तालीस होगा, ये x बराबर अड़तालीस निकल गया। ये हुआ कक्षा में कुल विद्यार्थी की संख्या। अतः कक्षा में कुल विद्यार्थी की संख्या तो अड़तालीस। आंसर। नेक्स्ट।